देखो, कल न्यूज़ में एक बड़ा ही शॉकिंग न्यूज़ आया, आप लोगों ने भी सुना होगा, है ना? न्यूज़ क्या था कि एक बिहार का ही कोई एक्टर था सुशांत सिंह राजपूत, जिसने शायद ये M S Dhoni the untold story ने एक्ट किया था, ठीक है ना? No doubt he was a very fine actor, आपको पता होगा। और सबसे बड़ी बात पता है क्या है? देखो, एक चीज़ होती है कि कुछ लोगों को ना आ, कुछ लोगों को ना क्या होता है, पॉपुलैरिटी ना मिल जाता है बस, लेकिन कुछ लोगों को गेन करना पड़ता है। And he was one of them जिसने गेन करा था, मिला नहीं था। मैं बोलने की बात ये कर रहा हूँ कि अगर कोई एक बड़ा ही फेमस एक्टर या किसी भी फील्ड का हो, तो उसके जो अगले जनरेशन वाले होते हैं ना, उसे ज़्यादा स्ट्रगल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। नॉर्मली मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है ना? ऐसा नहीं है कि उन्हें स्ट्रगल करना नहीं पड़ता है, लेकिन नॉर्मली ज़्यादा स्ट्रगल करना नहीं पड़ता है एज़ कंपेयर टू दोज जो कि बड़े ही लो बैकग्राउंड से आते हैं, जिन्होंने पहली बार उस पर्टिकुलर इंडस्ट्री में कदम रखा है और वो उन्हीं में से एक था। और मेरी बात सुनो, जो ऐसे जगहों से जाते हैं ना, मतलब बिल्कुल नीचे से होके ऊपर की ओर जाते हैं, वही सक्सेस को ना एंजॉय भी कर पाते हैं। बात को समझना, वही सक्सेस को एंजॉय कर पाते हैं। तो he was one of them. लेकिन पता नहीं यार क्या हुआ कि उसने सुसाइड कमिट किया। ये तो आप समझ रहे हो, रीज़न तो किसी को भी नहीं पता है, लेकिन सुसाइड का एक ही रीज़न होता है, चाहे रीज़न कुछ भी हो, सुसाइड का एक ही रीज़न होता है, और वो क्या है, depression. समझने की कोशिश करो आप। अब देखो, आप सोच रहे होगे मैं यहाँ पे क्यों बता रहा हूँ, मैं बस इन बातों पे फोकस कर, कर रहा हूँ कि एक नॉर्मल लाइफ में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आते हैं और इससे कैसे हम कोप अप कर सकते हैं। बड़ा ही बड़े ही ध्यान से समझने की कोशिश करना, ठीक है? मैंने भी इसमें मास्टरी नहीं कर रखा है, बस अपने लाइफ एक्सपीरियंस को ही शेयर करता हूँ, ठीक है ना? कोई भी अपने लाइफ एक्सपीरियंस को ही शेयर करेगा ना बेसिकली, जिससे शायद कोई मोटिवेट हो जाए, और अगर एक बंदा भी मोटिवेट होता है ना तो फिर बहुत काफ़ी है वो, ठीक है? अब देखो, ये depression आता कैसे है, क्यों आता है, एक दिन में आ जाता है, एक साल में आ जाता है, ज़रूरी है क्या? नहीं। ये depression बेसिकली धीरे धीरे ही शुरू होता है, समझने की कोशिश करो, ठीक है ना? ये depression क्या होता है, एक दिन में अचानक से शुरू नहीं हो जाता, ये धीरे धीरे ही शुरू होता है, और ये हर किसी के लाइफ में आ सकता है, चाहे वो किसी भी बैकग्राउंड से रिलेटेड हो, चाहे वो किसी भी बैकग्राउंड से रिलेटेड। देखो, हम लोग जो नॉर्मल पीपल होते हैं ना, हम लोग सोचते हैं कि एक जो बड़ा ही फेमस बंदा है, जैसे अभी सुशांत सिंह राजपूत का एग्जाम्पल लो आप, वो एक बड़ा ही फेमस बंदा है, उसने बहुत कुछ अचीव कर लिया था अपने लाइफ में, अपने दम पे मेहनत करके, तो समझने की कोशिश करना कि बहुत कुछ अचीव करने के बाद भी आखिर क्या हुआ, सोच रहे हो? पॉइंट को समझने की कोशिश करना है ना, समझो इस बात को। तो आखिर क्या प्रॉब्लम हुआ, ठीक है ना? तो वो तो हमें नहीं पता है, लेकिन हर किसी के लाइफ में कुछ ना कुछ डिप्रेसिव एजेंट्स, कुछ ना कुछ डिप्रेसिव फैक्ट्स, कुछ ना कुछ डिप्रेसिव थिंग्स होते रहते हैं। तो हमें उससे कोप अप करना चाहिए, क्योंकि सुसाइड कोई भी सॉल्यूशन नहीं है एट एनी कॉस्ट। किसी भी कॉस्ट पे सुसाइड कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। बात को समझने की कोशिश करो, प्रॉब्लम्स हर किसी के लाइफ में आते हैं, लेकिन सुसाइड कोई सॉल्यूशन नहीं है। तो इससे बचे कैसे, इस depression से, इस सुसाइड से बचे कैसे? तो देखो दो का दो हमारे पास उपाय है बचने का, एक तो सेल्फ और एक अदर्स, ठीक है ना। सेल्फ को कैसे बचाना है वो समझो आप। तो यहाँ पे समझने की कोशिश करना, मैं सेल्फ की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। अगर खुद में जिस दिन सुसाइड का पहला थॉट जनरेट हुआ, अगर मेरे बॉडी में, मेरे माइंड में सुसाइड का द फर्स्ट वेरी थॉट जिस दिन जनरेट हुआ, उस दिन से मुझे अपने पे काम करना है। दैट मीन्स मुझे उस थॉट को लेकर नेगेटिव नहीं होना है, उस दिन से ही ना पॉजिटिव होकर चलना है, उसे कैसे कोप अप करना है, ठीक है। क्योंकि वो थॉट किसी रीजन से आ रहा होगा ना, किसी भी रीजन से हो सकता है। मे बी घर में बहुत ज़्यादा झगड़ा हो रहा है, मे बी मैं पढ़ने में नीचे होता जा रहा हूँ, बहुत सारे रीजन्स होते हैं। कभी-कभी तो सुनोगे ना आपकी, मतलब ऐसे रीजन सुनोगे जो आपको खुद नहीं समझ में आएगा। एम्स का टॉपर सुसाइड कर रहा है, अब बताओ भाई क्या जरूरत थी, है ना, जबकि इतने मेहनत करके उसने एम्स एक्वायर किया होगा। तो लाइफ में हर किसी के कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आते हैं। देखो सुसाइड वाले फैक्ट्स जो है ना, किसी के लिए लोअर, किसी के लिए हायर हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर, अगर कोई बच्चा फेल हो रहा है बार बार, है ना, वो एक बार पास हो जाता है तो ये उसके लिए अच्छी बात है, लेकिन कोई बच्चा बार बार फर्स्ट रैंक आ रहा है और वो अगर सेकंड रैंक भी आ जाता है ना, तो ये उसके लिए एक सुसाइड वाला थॉट जनरेट कर देता है माइंड में। आ रहा समझ में? अगर वो फर्स्ट वाला बच्चा सेकंड भी आ जाता है तो भी ये सुसाइड का थॉट जनरेट कर देता है। लेकिन हमें करना क्या है, इसी से कोप अप करना है, इसी से बचना है हमें। तो देखो एक लाइन मैं लिखूंगा, इसको समझना आप, मैंने क्या लिखा है, बड़ा ही सही लाइन है ये, समझो। बेस्ट के लिए प्रिपेयर करो, है ना, हमें हमेशा बेस्ट के लिए प्रिपेयर करना है। लेकिन ये वाला लाइन ना अक्सर लोग भूल जाते हैं, जबकि सबसे इम्पोर्टेंट है। ये हर कोई करता है अपने लाइफ में बेस्ट के लिए प्रिपेयर, क्योंकि हर किसी को बेस्ट चाहिए, अपने आप में हर किसी को बेस्ट चाहिए। कोई भी नीचे नहीं रहना चाहता है भाई, चाहे वो मैं हूँ, चाहे वो आप हो, चाहे वो कोई भी हो। और इसके लिए ना वो बहुत ही हार्ड वर्क करता है, चाहे वो कोई भी इंसान हो। लेकिन ये जो लाइन है ना, be ready for the worst, ये कोई नहीं करता है, ये बहुत ही कम लोग करते हैं। तो हमें इस वर्स्ट के लिए भी तैयार रहना है। वर्स्ट समझ रहे हो ना, कि सबसे घटिया सिचुएशन के लिए भी तैयार रहना है हमें। हमें बहुत ही अच्छे सिचुएशन के लिए प्रिपेयर करना है खुद को, लेकिन घटिया से घटिया सिचुएशन भी आ जाए लाइफ में, उसके लिए भी हमें रेडी रहना है। देखो सुशांत सिंह राजपूत का ही पिछला मूवी आया था छिछोरे, है ना, आपने देखा होगा शायद, नहीं देखा हो तो जरूर देखना, बहुत ही अच्छी मूवी है यार। उसमें इन्होंने खुद बताया यार कि सुसाइड नहीं करना चाहिए, ये कोई सॉल्यूशन नहीं है, फिर भी पता नहीं खुद क्यों, है ना, समझ रहे हो इस बात को। तो depression में कोई भी जा सकता है, कभी भी जा सकता है, कुछ भी रीजन हो सकता है, लेकिन हमें इस लाइन को नहीं भूलना है। अगर आप इस लाइन को नहीं भूलते हो ना, हर कंडीशन में आपको वर्स्ट के लिए प्रिपेयर रहना है, ठीक है, रेडी रहना है। हमें बेस्ट के लिए प्रिपेयर करना है, लेकिन रेडी रहना है वर्स्ट के लिए भी। इस बात को समझा आपने। अब देखो दूसरे की बात करते हैं, हम अदर की बात करते हैं। तो अदर में क्या है कि हमें टाइम टू टाइम ना दूसरे से बात करते रहना चाहिए, क्योंकि कोई अचानक से सुसाइड नहीं करता है, ज़रूर कोई हिंट छोड़ता है, ठीक है ना। बात करने से उसके मूड के बारे में पता चलता है हमें, और जब पता चले ना कि नहीं इसके साथ कुछ तो गड़बड़ हो रहा है भाई, तो टाइम निकालो। अगर फ़ोन पे नहीं हो रहा है बात तो फिर जाके मिल लो, क्योंकि सामने में मिलोगे तो शायद वो दिल खोल के बता पाए। कोई भी इंसान हो, चाहे वो आपका दोस्त हो, फैमिली मेंबर हो, कोई भी हो, ठीक है ना। टाइम दो यार, दूसरे को भी टाइम दो, क्योंकि देखो सिर्फ खुद के लिए जीना जीना नहीं होता है। खुद के लिए तो ना मतलब ऐसा समझो कि कोई भी इस स्पेसीज है ना इस अर्थ पे, खुद के लिए तो जी ही लेता है। इवन एक नाली में रहने वाले जो कीड़े मकोड़े हैं ना, वो भी जी लेते हैं खुद के लिए, वहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दूसरे के लिए भी जीना सीखो, आ रहा है समझ में ना? तो दूसरे के लिए भी जीना सीखो, यानी टाइम टू टाइम दूसरे को भी टाइम दो। पता चले अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है उसके साथ किसी भी तरीके से, अगर पॉसिबल हो तो सॉर्ट आउट करने की कोशिश करो। अगर आपसे पॉसिबल नहीं है, नहीं हो पा रहा है, तो फिर किसी दूसरे का हेल्प लेके सॉर्ट आउट करने की कोशिश करो, लेकिन ठीक है ना, क्योंकि कोशिश करोगे तभी होगा। और एक दिन में कोई भी ये ना तो सुसाइड करता है और ना ही कुछ और भी करता है, ठीक है। तो बस इतना ही बताना था आपको यार, है ना, कि बस prepare for the best but also be ready for the worst. इस बात को बस ध्यान रखो, अपने माइंड को ना साइकोलॉजिकली रेडी रखो। सिर्फ बॉडी से स्ट्रांग होना ना आज के लिए, आज के टाइम में सिर्फ बॉडी से स्ट्रांग होना जरूरी नहीं है, एनफ नहीं है। हमें मेंटली स्ट्रांग होना होगा यहाँ से, आ रहा है समझ में? और यहाँ से स्ट्रांग होने के लिए ना हर दिन पॉजिटिव थॉट्स डालने होंगे यहाँ पे, क्योंकि ये जो है ना, ये जो सीपीयू है हमारा, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ब्रेन, समझते हो ना, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड ऑर्गन है, ठीक है। यहाँ पे अगर हर दिन आप पॉजिटिव वाइब्स डालते हो ना तो ये पॉजिटिव बनेगा, और अगर हर दिन आप निगेटिव वाइब्स डालते हो थोड़ा सा भी, तो ये निगेटिव बनेगा। और एक चीज और आप लोगों के लिए, एज ए स्टूडेंट, निगेटिव लोगों से दूर रहो, है ना, निगेटिव पीपल से दूर रहो हमेशा। यानी क्या लिख दूं इसे, keep yourself away from negative peoples. जो निगेटिव पीपल्स है ना, इनसे दूर रहो। देखो जाकिर खान का एक मैंने पॉडकास्ट सुना था, शायद आप लोग पहचानते होंगे उन्हें, है ना, द सख्त लौंडा, हाँ है ना, वही। तो उन्होंने ये बोला था, ध्यान से समझना, कि अगर, अगर कोई निगेटिव इंसान आपसे बात कर रहा हो ना, तो उसे कुछ इस तरीके से बात करो। जैसे देखो समझो, अपने आप को पॉजिटिव रखो। जैसे फॉर एग्जाम्पल कि आप पढ़ रहे हो, अगर कोई इंसान आता है जो कि नेगेटिव इंसान है और आपको बोल रहा है कि भाई तू इतना पढ़ रहा है, एक दिन में पढ़ के क्या प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा, क्या एपीजे अब्दुल कलाम बन जाएगा, तो उसे बोलो हाँ मैं बन जाऊंगा, ठीक है ना, हाँ मैं बनूंगा, बन जाऊंगा नहीं, हाँ मैं बनूंगा। अब कल तो ना तो उसने देखा है जो तुम्हें निगेटिव कर रहा है और ना ही तुमने देखा है। तो जब वो बोल सकता है तो तुम क्यों नहीं बोल सकते हो भाई? और इससे देखो, इससे बस थोड़ा सा डिफरेंस आएगा, और वो थोड़ा सा डिफरेंस ये आएगा कि आप में जो निगेटिविटी थी ना, वो अब नहीं रहेगी, आप तो पॉजिटिव रहोगे, उसका जो इंटेंशन था वो पूरा नहीं हो पाएगा, ठीक है, आ रहा समझ में? तो इस बात को ध्यान रखो, यानी जब सोचना ही है ना, जब सपने ही देखने हैं ना, तो बड़े देखेंगे हम, यानी बेस्ट। लेकिन एट द सेम टाइम हमें वर्स्ट के लिए रेडी रहना है। इसके लिए रेडी नहीं रहते हैं तभी तो प्रॉब्लम होता है ना। हम अपने बच्चे को, जो भी पेरेंट्स होते हैं, अगर अपने बच्चे को क्या बोलते हैं कि इस बार बोर्ड में पास हो जाओ, मैं तुम्हें साइकिल दिला दूंगा, फ़ोन दिला दूंगा, लैपटॉप दिला दूंगा, बहुत सारे ऐसे चीज़ सुनते रहते होगे। ये इंडियन पेरेंट्स में ना कॉमन है, ठीक है, आ रहा समझ में आपको? लेकिन वो कभी ये नहीं बोलते हैं कि अगर फेल हो जाओगे तो फिर क्या करूंगा मैं। कोई ऑप्शन नहीं है भाई फेल होने का हमारे सोसाइटी में। लेकिन याद रखना चाहिए उन्हें भी ना, फेल तो हर कोई होता है, ठीक है, आज नहीं तो कल वो फेल होगा ही होगा, जिंदगी के किसी ना किसी क्षण में तो फेल होगा ना। तो उसके लिए उसे रेडी रखो ना, उसके लिए भी रेडी रखो उसे कि फेल होगे तो क्या करेंगे, फेल होगे तो एटलीस्ट बात तो करेंगे ना बैठ के, कहाँ पे प्रॉब्लम हुआ, उसे कैसे सॉर्ट आउट करना है, या फिर हम उसे छोड़ देंगे कि तू फेल हुआ है, तू समझ कैसे पास होना है। नहीं, ये गलत है, ठीक है। एज ए पेरेंट हमें बच्चे को छोड़ना नहीं है। ये भाई बच्चे देखो यार, क्या है कि बच्चे ना अपनी लाइफ पहली बार जी रहा होता है, ठीक है, लेकिन आप एज ए पेरेंट वो लाइफ जी चुके हो, आप बहुत सारे चीज़ों से गुजर चुके हो। हाँ, ये बात भी अलग है कि आपने किसी दूसरे टाइम में वो लाइफ जिया था, ये किसी दूसरे टाइम में जी रहा है, समझने की कोशिश करो। लेकिन प्रॉब्लम तो वहाँ भी हो रहे थे ना आपके साथ, प्रॉब्लम यहाँ भी है, बस प्रॉब्लम की जो लेवल है ना वो थोड़ी बढ़ गई है, वो थोड़ी डिफरेंट हो गई है, यूं कहूँ तो, ठीक है। पहले बहुत सारे प्रॉब्लम्स, जैसे देखो अभी इंटरनेट का प्रॉब्लम हो जाता है, इंटरनेट से क्राइम्स हो जाते हैं। पहले होता था क्या? बिल्कुल नहीं, था ही नहीं तो होता क्या? तो नए-नए प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो रहे हैं, नए-नए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो रहे हैं ना हमारे नए लाइफ में, तो नए-नए प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को समझने की कोशिश करो, ठीक है ना? और हमेशा याद रखो कि prepare for the best but also be ready for the worst. बस इस लाइन को याद रखो, आप कभी भी depression में जा ही नहीं सकते हो। समझ में आ रहा है ना आपको? बस इतना ही बोलना था आपसे। इसके बाद मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ आज का सेशन। मैं आशा करता हूँ आपने मेरी बातों को पूरा ही सुना होगा ध्यान से, और सिर्फ सुनने से नहीं होगा, इसे अपने लाइफ में उतारना होगा। और ज़रूरत पड़े ना तो टाइम टू टाइम किसी दूसरे को समझाने की कोशिश करो। जैसे मैं आपको समझा रहा हूँ, जितने भी बच्चे देख रहे हो, बच्चे, पेरेंट्स, जो भी, कोशिश करो किसी दूसरे को समझाने का, तभी ये आगे बढ़ेगा चेन, है ना? अदरवाइज लोग डिप्रेस्ड होते रहेंगे, सुसाइड करते रहेंगे। चलो फिर ठीक है, बाय, टेक केयर योरसेल्फ।